Radha Soami Satsang Beas की पुस्तक आत्मज्ञान की ऑडियो रिकॉर्डिंग। कॉपीराइट 2020 Radha Soami Satsang Beas. आत्मज्ञान। लेखक सरदार बहादुर महाराज जगत सिंह जी। प्रकाशक Radha Soami Satsang Beas. कॉपीराइट 1980 2012 Radha Soami Satsang Beas. सर्वाधिकार सुरक्षित। पहला संस्करण 1980। विषय सूची। भूमिका। भाग पहला, सत्संग। सत्संग पहला, संतों का उपदेश। सत्संग दूसरा, गुरुमत अथवा संतमत। सत्संग तीसरा, मानव शरीर। सत्संग चौथा, नाम। सत्संग पांचवा, आत्मा का मृत्यु लोक में उतरना और वापस सतलोक जाना। सत्संग छठा, जग में घोर अंधेरा भारी। सत्संग सातवां, परमार्थ के सिद्धांत। भाग दूसरा, सत्संगों में से चुने हुए कुछ वचन। भाग तीसरा, सत्संगियों व जिज्ञासुओं को लिखे गए पत्र। भाग चौथा, रूहानी गुलदस्ता। भूमिका। हमें प्रसन्नता है कि हम सरदार बहादुर जगत सिंह जी महाराज की प्रसिद्ध अंग्रेजी पुस्तक the science of the soul का हिंदी रूपांतर श्रोताओं की सेवा में प्रस्तुत कर रहे हैं। इसके साथ संगत की देर से चली आ रही मांग पूरी हो जाएगी। सरदार बहादुर महाराज जी की ये पुस्तक पारमार्थिक ज्ञान की अनमोल खान है। मन और माया के संग से मलिन हुई आत्मा अपने आप को शरीर समझे बैठी है और इस दृश्यमान जगत को ही सब कुछ समझे हुए है। इस पुस्तक में महाराज जी ने जीव को अपनी सब मैल दूर करके अपने आप को पहचानने की युक्ति बतलाई है। आपने फरमाया है कि सतगुरु की सहायता से अपने अंतर में शब्द धुन को पकड़कर सचखंड लौट जाना मानव जन्म का वास्तविक ध्येय है और इस उद्देश्य की प्राप्ति के मार्ग में जो भी वस्तु बाधक हो उसे अलग हटा देना चाहिए। सरदार बहादुर जी के रहन सहन का गुणगान करना असंभव है। आपका सबसे बड़ा गुण सतगुरु से प्रीति, सतगुरु पर विश्वास और सतगुरु की आज्ञा का पालन करना था। आपको हुजूर महाराज सावन सिंह जी के प्रति जो प्रेम और श्रद्धा थी, उसका उदाहरण आप स्वयं ही थे।
अपने सतगुरु हुजूर महाराज जी के प्रति आपकी इतनी श्रद्धा थी कि आपने कभी भी अपनी जबान से उनका नाम नहीं लिया। अपनी लंबी नौकरी के दौरान लगभग प्रतिवर्ष छुट्टियों में जब हुजूर महाराज जी डेरे में होते, आप डेरा आ जाते और सारा समय उनके चरण कमलों में गुजारते। जब आप लायलपुर के राजकीय कृषि महाविद्यालय में थे, उन दिनों एक फकीर साईं लसूड़ी शाह भी वहाँ रहते थे। आप बहुत कमाई वाले फकीर थे। सरदार बहादुर जी डेरे आते समय साईं जी के संदेश हुजूर महाराज जी के नाम लाते और डेरे से जाते समय हुजूर महाराज जी के संदेश साईं जी के लिए ले जाते। एक बार सरदार बहादुर जी ने हुजूर महाराज जी का एक ऐसा संदेश साईं जी को पहुँचाया कि साईं जी हर्ष से गदगद हो गए तथा आपको गले लगा लिया और उसी समय पर्दा खोल देने की पेशकश की। परंतु सरदार बहादुर जी ने बड़े प्रेम से ये कहकर टाल दिया कि जब हुजूर महाराज जी उचित समझेंगे, खुद ही पर्दा खोल देंगे। इसका नाम है गुरु में प्रतीति। सरदार बहादुर जी का जीवन बड़ा व्यवहारिक था और आपकी दूरदर्शिता के कारण सब छोटे बड़े आपसे परामर्श लेने आते थे। आपकी निस्वार्थ सेवा का लायलपुर के कृषि महाविद्यालय की ख्याति में बड़ा हाथ था, परंतु आप अपनी सफलताओं का सेहरा स्वयं लेने के बजाय साथियों के सिर दे देते थे। आप संसार के अथवा परमार्थ के किसी भी कार्य में खुद को आगे नहीं लाते थे। सदैव हर काम हुजूर महाराज जी के नाम से करते थे और स्वयं सर्वथा निर्लेप रहते थे। आप पर गुरबानी का ये वाक्यांश पूरा उतरता है, मेरे ठाकुर के जन अलिप्त है मुक्ते, ज्यो मुर्गाई पंक ना भीजै। सरदार बहादुर महाराज जी शब्द की कमाई के लिए निर्मल और निर्लिप्त रहन सहन को अति आवश्यक समझते थे और बार बार इस बात पर बल देते थे कि सत्संगी को मृत्यु की प्रतीक्षा नहीं करनी चाहिए, बल्कि जीते जी मरना चाहिए, अर्थात तीसरे तिल में पहुँचने का यत्न करना चाहिए। आप कम खाने, कम सोने और कम बोलने पर बहुत बल देते थे और स्वयं भी एकांत तथा मौन में विशेष रुचि रखते थे। आप बहुत स्पष्ट वक्ता थे और जो बात कहना चाहते थे, बहुत थोड़े परंतु स्पष्ट शब्दों में कह देते थे। आप बहुत कम बोलते थे, परंतु जब बोलते तो आप अति मधुर और प्रेम भरे स्वर में अपनी बात कहते और आपके नेत्रों में करुणा का सागर उमड़ता हुआ दिखाई देता था। वैज्ञानिक होने के कारण आपकी शिक्षा का ढंग भी वैज्ञानिक तथा क्रियात्मक ही था।
यही कारण है कि साधारण जीवों के अतिरिक्त पढ़े लिखे बुद्धिमान व्यक्तियों पर भी आपके वचनों का गंभीर प्रभाव पड़ता था। अनेक जीवों ने आपकी शरण में आकर नामदान प्राप्त किया। ज्योति ज्योत समाने से एक दिन पहले सरदार बहादुर जी ने अपनी वसीयत लिखवाई और महाराज चरण सिंह जी को साध संगत की संभाल तथा नाम के प्रचार का आदेश दिया। हमें चाहिए कि आपके सत्य से परिपूर्ण ऊंचे जीवन तथा पवित्र अनमोल वचनों से लाभ उठाएं। S L Sondhi, secretary, Radha Soami Satsang Beas, Dera Baba Jaimal Singh, जिला अमृतसर, पंजाब।